Hey guys, welcome back to our YouTube channel Bhawna Education Hub. मैं गौरव कुमार आपका फिर से हमारे इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। जैसे कि मैं आप लोगों को SSC exams के लिए मैथमेटिक्स पढ़ाता हूं और मैंने आपके लिए geometry चैप्टर स्टार्ट किया था। इससे पहले हम अपना अलजेब्रा टॉपिक और ट्रिग्नोमेट्रिक टॉपिक कंप्लीट कर चुके हैं, जिसमें हम 2022 और 2023 के CGL द्वारा पूछे गए सारे क्वेश्चंस कर चुके हैं। तो हमारा नेक्स्ट चैप्टर है geometry, और geometry में हम पढ़ रहे थे Similarity. Similarity का मैंने पार्ट फर्स्ट आपको कंप्लीट करा दिया है। ये चैप्टर पाँचवा है, पार्ट टू है Similarity. पहले चैप्टर में मैंने आपको उसका बेसिक कराया है। इस वाले चैप्टर में, इस वाले पार्ट में मैं इसका थोड़ा एडवांस वर्जन कराऊंगा, और जो इससे अगले वाला पार्ट होगा उसमें हम 2022 और 2023 में SSC द्वारा Similarity में पूछे गए सारे के सारे क्वेश्चंस करने वाले हैं। उसके बाद हम पढ़ेंगे अपना कॉन्ग्रुएंसी। तो सिमिलैरिटी इन triangles, इसका पार्ट टू है ये। सवाल number first, in triangle ABC, D and E are two points on side AB and AC respectively, such that ये यहाँ पर एंगल का sign, angle ABC is equal to angle AED equal to 62 degree, AD बराबर 12 सेंटीमीटर, BD बराबर 6 सेंटीमीटर, AE बराबर 6 सेंटीमीटर, then find AC। देखिए ये जो सवाल है Similarity का सबसे भारी सवाल यही है, और ये मैं आपको तीन तरीके से कराऊंगा और एक तरीके पे एक तरीके पर आपको कमांड कराऊंगा जो आपको पेपर में उसी तरीके से करना है सवाल। पहले सवाल समझते हैं कि सवाल है क्या। अब तक आपने जितने भी सवाल करे थे उसमें क्या था कि भाई डी और ई दो पॉइंट है ए बी और ए सी पर, और D E parallel B C है, लेकिन इसमें ऐसा कुछ है नहीं, कहीं पैरेलल का जिक्र नहीं है। तो पहले ही देखते हैं कि कौन से वो ट्रायंगल है जो सिमिलर होने वाले हैं। मेरे पास एक ट्रायंगल है ए बी सी, और इसमें मेरे पास क्या है, एक लाइन है डी ई, इसका करते हैं नामकरण। अगर ये पॉइंट ए है तो ये पॉइंट बी है और ये पॉइंट सी है, ये पॉइंट डी है और ये पॉइंट मेरे पास ई है। इसने कहा है कि जो एंगल ए बी सी है, एंगल ए बी सी ये मेरे पास कितना है, बासठ डिग्री, और ये किसके बराबर है, एंगल ए ई डी, ये भी कितना है मेरे पास, बासठ डिग्री। और इसने ए डी बराबर मुझे कितनी दी है, बारह सेंटीमीटर, ये तो दी है मुझे बारह सेंटीमीटर, और इसने बी डी दी है मुझे छः सेंटीमीटर, इसने मुझे ए ई दी है छः सेंटीमीटर, और इसने मुझसे ए सी पूछी है। मुझसे क्या पूछा है इसने, ए सी, ये पूरी लेंथ इसने मुझसे पूछी है।
देखिए सिमिलरिटी पढ़ रहे हैं, पहले देखते हैं कि ट्रायंगल सिमिलर है कौन से। देखिए अगर मैं ट्रायंगल ए डी ई की बात करूं तो उसमें एक बासठ डिग्री है, ए बी सी की बात करूं इसमें भी एक बासठ डिग्री है। अगर मैं एंगल ए की बात करूं तो दोनों में क्या है, कॉमन। तो ये वाला जो एंगल है, ये वाला अगर ये एम डिग्री है तो ये वाला कोण भी क्या होगा, एम डिग्री। अगर किसी भी दो त्रिभुज के दो कोण बराबर है तो तीसरा कोण तो बराबर होगा ही होगा, क्योंकि तीनों का सम रहना कितना है, 180 डिग्री। अब हम चेक करते हैं कि हमारे पास कौन से ट्रायंगल सिमिलर है। अगर मैं छोटे वाला ट्रायंगल देखूं, ट्रायंगल ए डी ई जो सिमिलर है, ए डी ई वो किसके सिमिलर है? देखिए इसमें एंगल ए तो एंगल ए के बराबर है, यहाँ पर ए डी सी है तो यहाँ पर जो डी है वो एम है, पर यहाँ पर एम कौन सा है, सी, तो ए सी बी। इस बार ए बी सी नहीं होगा, ए सी बी होगा। तो हम अगर इसमें रेशो लिखें तो हमें पता है A D upon A C is equal to D E upon B C is equal to A E upon A B. ये मेरे पास क्या है, रेशो है साइड्स का। तो देखिए अगर यहाँ से मैं निकालना चाहूँ तो मेरे पास ए डी भी है और मेरे पास ए सी मुझे चाहिए। ए डी मेरे पास कितने, अगर मैं पहले वाला तरीका यूज़ करूँ, मैं टोटल तीन तरीके से आपको क्वेश्चन कराऊंगा, इसमें से पहला कौन सा है, ये वाला। ए डी मुझे गिवन है बारह अपॉन ए सी मुझे निकालनी है, A C is equals to D E, D E और बी सी से मुझे कोई मतलब नहीं है क्योंकि मुझे दोनों में से किसी की वैल्यू नहीं पता। ए ई, ए ई मुझे छः सेंटीमीटर गिवन है, छः अपॉन ए बी कितनी है, देखिए ए बी पूरी कितनी है, बारह और छः अट्ठारह। अगर यहाँ से मैं ए सी को सॉल्व करूँ, देखिए छः तिया अठारह, बारह तिया छत्तीस, तो मेरे पास कितना आ जाएगा, छत्तीस सेंटीमीटर, क्योंकि मेरा ऑप्शन नंबर क्या है, ए। लेकिन हम ऐसे नहीं करेंगे इस सवाल को। अगर आप सेकंड मेथड देखें, अगर आप सेकंड मेथड देखें तो वो ऐसा है कि उसमें आपको ये सब कुछ नहीं लिखना। वो मेथड कैसा है, बस आपको क्या देखना है, अगर इस तरह की फिगर है और ये वाला एंगल इस एंगल के इक्वल है तो मैं एक रिजल्ट लिखूंगा, आपको उससे ही सारे के सारे सवाल करने हैं। वो क्या होगा, अगर मैं यहाँ पर इनको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूँ ए डी और ए बी को, तो मैं लिख सकता हूँ भाई ये, और अगर ये लूँ तो ए डी।
into A B ये किसके बराबर होगा, is equal to A E into A C, A E into A C. इसका फ़ायदा क्या होगा देखिए, जैसे ही मुझे कहा गया कि भाई ये वाला कोण इस कोण के बराबर है, तो आपको कोई सिमिलरिटी नहीं लिखनी, ट्रायंगल ऑटोमेटिक क्या हो चुके हैं, सिमिलर। तो ध्यान रखना ए डी ये मल्टीप्लाई बाय ये, A D into A B equal to क्या होगा, ए ई इंटू ए सी। तो डायरेक्ट आपकी वैल्यू निकल जाएगी। ए डी मेरे पास कितना है, बारह है, ए बी कितना है मेरे पास, बारह और छः अट्ठारह, is equal to A C निकालना है मुझे इंटू, और ए ई कितना है मेरे पास, छः सेंटीमीटर, छः तिया अठारह, बारह दिया छत्तीस, तो ए सी की वैल्यू कितनी है मेरे पास, थर्टी सिक्स सेंटीमीटर। तो मैं आगे सारे सवाल किससे करूँगा, अपने इस वाले तरीके से। जब भी मुझे ये वाला एंगल इस एंगल के बराबर मिलेगा तो मैं क्या यूज़ करूँगा, A D into A B is equal to A E into A C. तो मैं इस तरीके से अपने क्वेश्चन करूँगा। तीसरा तरीका क्या है, रेशो बना के करने वाला, वो मैंने आपको पहले वाली क्लास में डिस्कस करा दिया था, एक बार उसको और देख लेते हैं। जो थर्ड मेथड है, जो मेरे पास थर्ड, ये फर्स्ट है सेकंड है, मेरे पास अगर थर्ड मेथड है, हम क्या करेंगे, हमारे पास ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है, तो हम क्या करेंगे, इनकी साइड का रेशो देखेंगे कितना है। अगर मैं छोटे वाले, मुझे इसमें से कोई एक ऐसा एंगल देखना है जिसके सामने की मुझे सारी साइड बताऊं। अगर मैं कोण ए की बात करूं तो कोण ए के सामने डी ई है, बड़े वाले में कोण ए के सामने बी सी है, दोनों में से मुझे कोई नहीं पता। अगर मैं बासठ की बात करूं तो बासठ के सामने क्या है, ए डी है, पर यहाँ पर बासठ के सामने पूरी ए सी है, ये तो मुझे निकालनी है। लेकिन अगर मैं एम की बात करूं तो छोटे वाले में एम के सामने कितना है, छः, और बड़े वाले एम में एम के सामने कितना है, बारह और छः अट्ठारह। अगर मैं साइड का रेशो देखूं, इनकी जो साइड का रेशो है, भुजाओं का जो अनुपात है, वो कितना है मेरे पास, एक अनुपात तीन। इसका मतलब ये है कि अगर छोटे वाले ट्रायंगल की भुजा एक है तो बड़े वाले ट्रायंगल की भुजा कितनी है, तीन है। अब हमें निकालनी कौन सी है, हमें निकालनी है एसी। एसी तो बासठ के सामने है, तो मुझे बासठ के सामने देखनी पड़ेगी छोटे वाले में कौन सी है। तो बासठ के सामने कौन सी है, बारह, छोटे वाले में, तो एक पॉइंट की वैल्यू कितनी है, बारह। हमें क्या निकालनी है, एसी। एसी बासठ के सामने है तो बड़े वाले ट्रायंगल की साइड कितनी होगी, तीन पॉइंट, क्योंकि अनुपात क्या है, एक अनुपात तीन, तो बारह तिया छत्तीस सेंटीमीटर। तो देखिए आपके पास टोटल तीन तरीके हैं। मैं आपको रिकमेंड करूंगा ये वाला तरीका, क्योंकि ये इसमें आपको कुछ नहीं लिखना है, ना साइड का रेशो लिखना, डायरेक्ट कर देना ये मल्टीप्लाई बाई ये इज इक्वल टू ये मल्टीप्लाई बाई ये। तो पहला तरीका, दूसरा तरीका और तीसरा तरीका। आंसर कितना है, छत्तीस। सारे के सारे क्वेश्चंस इसी तरीके से हम करने वाले हैं। नेक्स्ट।
In triangle A B C D and E are two points on side A B and A C respectively such that, जो साइन है ये एंगल का है, ये गलती से यहाँ पर ट्रायंगल लिखा गया, इसको हम पीडीएफ में अपडेट करवा देंगे। Angle A B C equal to पचास डिग्री, एंगल डी ई सी बराबर एक सौ तीस डिग्री, इफ ए डी बराबर दस सेंटीमीटर, ए बी बराबर तीस सेंटीमीटर एंड ए ई बराबर पंद्रह सेंटीमीटर, देन फाइंड ई सी। पहले इसका डायग्राम बना लेते हैं। एक ट्रायंगल है हमारे पास और एक साइड है हमारे पास, ए ए बी और सी, ये डी है और ये ई है। ध्यान रखना जब भी आपको ये वाला कोण और ये वाला कोण बराबर मिल जाए तो ये गुणा ये बराबर ये गुणा ये, डायरेक्ट मार देंगे, आंसर आपका आ जाएगा। इसने क्या कहा है कि भाई जो एंगल ए बी सी है ये पचास डिग्री है आपका, और जो एंगल डी ई सी है ये एक सौ तीस डिग्री है। मुझे इससे कोई मतलब नहीं है, हमें पता है एक लाइन पे जो सम होता है वो कितना होता है एक सौ अस्सी डिग्री, तो ये कितना हो जाएगा पचास डिग्री। जैसे ही मुझे ये बराबर मिले, अब तो मुझे पता है सवाल आसान हो चुका है। ये दस सेंटीमीटर है, ए बी तीस है, पूरी कितनी है ये तीस है, ये जो पूरी ए बी है मेरे पास ये कितनी है थर्टी सेंटीमीटर। मेरे पास ए ई कितना है, ये मेरे पास पंद्रह है, और मुझे कौन सी निकालनी है, मुझे इसी निकालनी है। मुझे अगर मैं इसको इसी को क्या मान लूँ एक्स, तो मुझे एक्स की वैल्यू निकालनी है। मुझे पता है कि जब भी ये वाला एंगल इसके बराबर होगा तो मुझे क्या पता है कि ए डी इंटू ए बी इसके बराबर होगा ए ई इंटू ए सी। तो ए डी की वैल्यू कितनी है दस, ए बी की वैल्यू कितनी है मेरे पास तीस, is equal to A E कितना है मेरे पास पंद्रह, और मुझे ए सी की वैल्यू निकालनी है पहले। देखिए पंद्रह दूनी तीस, दस दूनी बीस, तो ए सी की वैल्यू कितनी आएगी मेरे पास ट्वेंटी सेंटीमीटर। यानी जो पूरी ये लेंथ है मेरे पास, ये ये मेरे पास कितनी आई ट्वेंटी सेंटीमीटर। पर मुझे क्या चाहिए, मुझे तो ई सी चाहिए। प्यारे बच्चों अगर ये पूरी बीस है, ये पंद्रह है, तो अपने आप कितनी हो जाएगी पाँच सेंटीमीटर, जो कि ऑप्शन नंबर क्या है मेरे पास सी है, क्योंकि एक्स की वैल्यू यहाँ पर क्या मिल जाएगी, बीस में से पंद्रह घटा देंगे पाँच centimetre. Next, in triangle A B C D and E are two points on sides A B and A C respectively such that angle A B C is equal to angle A E D is equal to seventy degree. If A D बराबर पंद्रह सेंटीमीटर, बी डी बराबर पच्चीस सेंटीमीटर, ए ई बराबर बीस सेंटीमीटर एंड डी ई बराबर तीस centimetre, then find A C plus B C. बहुत प्यारा सवाल है ये, और ये जो पिछले दो सवाल गए हैं उनसे एक स्टेप अलग सवाल है।
पहले इसका डायग्राम बनाएंगे। देखिए ट्रायंगल है मेरे पास A B C, A B C एक ट्रायंगल है, ए बी और सी एक ट्रायंगल है, डी और ई इस पर दो बिंदु है, डी और ई क्या है इस पर दो बिंदु है। कैसे है? जो एंगल ए बी सी है ये सत्तर डिग्री है और किसके बराबर है एंगल ए ई डी के, ये भी कितना है मेरे पास सत्तर डिग्री है। ए डी बराबर पंद्रह सेंटीमीटर है, ये पंद्रह है, बी डी पच्चीस है और ए ई मेरे पास बीस है। हमें निकालना क्या है, डी ई तीस है, इस बार ये भी दे दी, डी की वैल्यू कितनी है मेरे पास तीस है। देखिए इसका देने का मतलब साफ साफ ये है कि इसे क्या निकलवानी है, बी से निकलवानी है, तीस है। और मेरे पास मुझे निकालना क्या है ए सी प्लस बी सी, यानी एक तो मुझे पूरी ए सी चाहिए और एक मुझे क्या चाहिए बी सी चाहिए। तो इसको अगर मैं क्या मान लूँ, एक्स मान लूँ और इसको क्या मान लूँ वाई, मुझे क्या निकालना है एक्स प्लस वाई, ये मेरे पास सवाल है। तो देखो जो एक्स की वैल्यू है यानी जो ए सी है वो तो निकालना बहुत आसान है। वो कैसे निकाल देंगे आप, पंद्रह, जब भी क्या हो, मैंने आपको बताया है बार बार, जब भी ये कोण इसके बराबर हो जाए तो ये गुणा ये इक्वल टू क्या होगा, ये गुणा ये, तो पंद्रह गुना चालीस is equals to A E, यानी बीस गुना, हमने उसकी वैल्यू कितनी माननी है एक्स, तो बीस दूनी चालीस, पंद्रह दूनी तीस, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ चुकी है मेरे पास थर्टी सेंटीमीटर। पर इससे मेरा काम नहीं बनेगा। क्यों नहीं बनेगा? क्योंकि मुझे क्या चाहिए वाई, और वाई निकालने के लिए मुझे क्या चाहिएगा, दोनों ट्रायंगल की साइड्स का रेशो। और दोनों ट्रायंगल की साइड्स का रेशो कैसे मिलेगा, अगर मैं इस वाले कोण की बात करूं, इस वाले कोण में छोटे वाले ट्रायंगल में तीस है और इस वाले ट्रायंगल में, इस बड़े वाले ट्रायंगल में इस कोण के सामने वाई है। तो मुझे पता है कि छोटे वाले ट्रायंगल की साइड तो इसके सामने तीस है तो और ये वाई है, तो मुझे क्या निकालने पड़ेंगे साइड के रेशो की। भाई साइड का रेशो है क्या? अगर मैं साइड का रेशो निकालना चाहूँ तो मुझे क्या चेक करना पड़ेगा कि क्या मेरे पास दोनों ट्रायंगल में कोई ऐसा एंगल है जिसके सामने की मुझे साइड्स पता है।
अगर मैं यहाँ पर 70 डिग्री की बात करूँ तो 70 डिग्री के सामने छोटे वाले ट्रायंगल में साइड कितनी है, 15 रेशो। बड़े वाले ट्रायंगल में 70 के सामने साइड कितनी है, मैंने अभी निकाली है, कितनी है, 30, 30 सेंटीमीटर। तो साइड का रेशो मिल चुका है मुझे क्या, अगर छोटे वाले ट्रायंगल की साइड एक है तो बड़े वाले ट्रायंगल की साइड कितनी है, दो है। इस वाले ट्रायंगल में छोटे में साइड कितनी है, 30, तो साफ साफ क्या है, एक पॉइंट की वैल्यू कितनी है, 30, और बड़े वाले ट्रायंगल की साइड कितनी होगी, दो पॉइंट, दो पॉइंट की वैल्यू कितनी होगी, 60। यानी मेरे पास जो y है, y की वैल्यू कितनी आई मेरे पास, 60 सेंटीमीटर, और x की वैल्यू कितनी है मेरे पास, 30 सेंटीमीटर। पूछा क्या है इसने, x प्लस वाई, यानी ए सी प्लस बी सी, तो 60 और 30 कितना होता है, 90। ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है, हम इसको चेंज करवा देंगे, तो 90 सेंटीमीटर क्या है इसका answer, 90 centimetre. Next, triangle A B C right angle at B, B D is perpendicular to A C such that A B बराबर 15, बी सी बराबर 20, देन फाइंड बी डी। देखिए बहुत प्यारा सवाल है, इसको पहले डिटेल में समझना पड़ेगा। ये खास तरह का टाइप है जो राइट एंगल ट्रायंगल में होता है। पहले एक राइट एंगल ट्रायंगल बना लेते हैं। हमारे पास एक राइट एंगल ट्रायंगल है, राइट एंगल ट्रायंगल है ए बी सी, ये ए है, ये बी है और ये सी है। सबसे इंपॉर्टेंट टाइप है ये राइट एंगल ट्रायंगल का। हमारे पास है क्या, हमारे पास एक बी डी है जो ए सी पर परपेंडिकुलर है, बी डी है, बी डी जो ए सी पर क्या है, परपेंडिकुलर है, यानी ये क्या है मेरे पास 90 डिग्री। तो हमें क्या करना है, हमें ए बी बी सी इस सब में क्या निकालना है, एक रेशो निकालना है। देखिए अगर हम, हम पढ़ रहे हैं सिमिलैरिटी, अगर हम सिमिलैरिटी यूज़ करें, अगर ये मेरे पास थीटा है, ये 90 है, तो ये क्या है मेरे पास 90 माइनस थीटा। अगर ये मेरे पास 90 माइनस थीटा है और ये पूरा 90, तो ये मेरे पास ये क्या हो जाएगा थीटा, और ये क्या हो जाएगा मेरे पास 90 माइनस थीटा। अगर मैं छोटे वाला ट्रायंगल देखूं, ट्रायंगल ए बी डी, अगर मैं ट्रायंगल ए बी डी देखूं तो हमारे पास ट्रायंगल है, हमारे पास एक ए, ठीक है, इसमें ट्रायंगल तीन है, A B D, B C D, A B C. तो अगर हम सिमिलैरिटी लें तो मेरे पास कुछ रिजल्ट्स निकलेंगे, जो रिजल्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको वो रिजल्ट पता है, मैं यहाँ पर डायरेक्ट भी लिख सकता हूँ, लेकिन मैं एक बार आपको वो रिजल्ट निकाल के दिखाऊंगा। अगर आपको वो रिजल्ट पता है तो सवाल में कुछ नहीं है, अगर रिजल्ट नहीं पता तो फिर आप कुछ नहीं हो।
अगर मैं similarity देखूं, अब इतना पढ़ ही चुके हैं हम, अगर हम ट्रायंगल ए, ट्रायंगल ए बी और डी की बात करें, ए बी और डी की बात करें, तो ये सिमिलर किसके हैं? देखिए ये ए है, ये बी है, ये डी है, तो बड़े वाले में तो ये दोनों कॉमन ही है, ए तो छोटे वाले में भी है और बड़े वाले में भी है। अगर मैं ए बी सी की बात करूं तो ए तो है ही मेरे पास ट्रायंगल ए, देखिए यहाँ पर बी है, बी मेरे पास क्या है, थीटा है, मेरे पास एंगल जो ए बी डी में बी है वो थीटा है, और यहाँ पर थीटा क्या है मेरे पास, ये है, तो सी और यहाँ पर बी, तो ये है सिमिलर। अब हम अपनी similarity का क्या करते हैं, रेशो लिखते हैं, तो मैं लिखूंगा A B upon A C is equal to B D upon B C is equals to A D upon A B. मुझे सबसे पहले ये बी डी लिखनी है, बी डी की वैल्यू निकालनी है। देखो गौर करो, देखो बी डी है कहाँ पर, मेरे पास बी डी यहाँ पर है। अगर हम बी डी की वैल्यू निकालना चाहें, अगर मैं पहले दो रेशो उठा लूँ तो A B into B C, जो मेरे पास बी डी की वैल्यू निकलेगी वो क्या निकलेगी, ए बी इंटू भाई A B into B C upon A C. सबसे पहला रिजल्ट, सबसे इंपॉर्टेंट रिजल्ट जो आपके सवाल को डायरेक्ट सॉल्व कर देगा, यह है मेरे पास पहला रिजल्ट फर्स्ट। टोटल तीन या चार रिजल्ट निकलेंगे जो मुझे सारे के सारे आपको लिखवाने हैं। ये मेरे पास फर्स्ट रिजल्ट है कि बी डी बराबर क्या होगा, जो ये बी डी निकलेगी निकलेगी A B into B C upon A C. जो मेरा पिछले वाला सवाल है वो तो इससे ही मेरा क्या हो जाएगा सॉल्व। मेरे पास एक राइट एंगल ट्रायंगल है और जो बी डी है वो ए सी पर परपेंडिकुलर है। ए बी और सी, और बी डी क्या है मेरे पास परपेंडिकुलर ए सी पर। कुछ मुझे मेजरमेंट से ए बी पंद्रह है, बी सी मेरे पास बीस है, तो अगर हम क्या यूज़ करें, अगर हम पाइथागोरस यूज़ करें, हमारे पास एक ट्रिपलेट होती है तीन चार पाँच, तीन चार के साथ पाँच, इसमें हम कुछ नंबर्स की मल्टीप्लाई करके डिफरेंट डिफरेंट ट्रिपलेट जनरेट कर सकते हैं। अगर मैं दो की मल्टीप्लाई कर दूँ तो छः आठ दस बन जाएगा, तीन की मल्टीप्लाई कर दूँ नौ बारह पंद्रह बन जाएगा। तो यहाँ पर साफ साफ मल्टीप्लाई हो रखी है पाँच की, पाँच से पंद्रह, पाँच चौक बीस, पंजे पंजे पच्चीस, तो जो हाइपोटेन्यूज है वो कितना हो जाएगा पच्चीस।
हमें निकालनी है बी डी। हमने अभी अभी पढ़ा है कि अगर ऐसी सिचुएशन हो कि ए बी सी एक राइट एंगल ट्रायंगल हो और बी डी ए सी पर क्या हो, परपेंडिकुलर हो, तो A B into B C upon A C होता है बी डी की लेंथ, और मुझे बी डी की लेंथ ही बतानी है। तो ए बी कितना है मेरे पास, पंद्रह है, इंटू बी सी मेरे पास बीस है, बीस अपॉन ए सी मेरे पास कितना है, पच्चीस। तो पंद्रह दूनी तीस, तीन सौ बटे पच्चीस यानी बारह सेंटीमीटर क्या होगी मेरे पास ये बी डी की लेंथ। तो जो पहले वाला रिजल्ट निकला है वो सिर्फ किस लिए निकला है, ये बताने के लिए कि भाई A B into B C upon A C मेरे पास क्या निकलती है, बी डी की लेंथ। ये मेरे पास है रिजल्ट फर्स्ट। अब हम लिखेंगे रिजल्ट टू, वो मेरे पास आगे क्वेश्चन में क्या होगा, यूज़ होगा। पहले बनाते हैं डायग्राम फटाफट, और इस बार सारे रिजल्ट इसी पेज पे लिख देंगे। ए बी सी एक राइट एंगल ट्रायंगल है, बी डी मेरे पास ए सी पर परपेंडिकुलर है। ए बी और सी, ये डी है। मुझे पता है क्या, मैंने इसको लिया थीटा, ये तो नाइन्टी है, मैंने माना ही है इसको, तो क्वेश्चन में गिवन है ये नाइन्टी माइनस थीटा, ये भी क्या होगा नाइन्टी माइनस थीटा, और ये क्या हो जाएगा थीटा। अब हम क्या लेंगे, अब हम लेंगे दोनों ट्रायंगल आपस में सिमिलर। अगर मैं इन दोनों ट्रायंगल को क्या ले लूँ, आपस में सिमिलर ले लूँ, जो कि है, अगर मैं ट्रायंगल छोटे वाले की बात करूँ, ऊपरले वाले की, ए बी डी, ये देखते हैं कि नीचले वाला जो एंगल है, ट्रायंगल है, उसके साथ कैसे सिमिलर है। देखिए यहाँ पर ए नाइन्टी माइनस थीटा है, यहाँ पर बी नाइन्टी माइनस थीटा है, तो बी यहाँ पर बी थीटा है, यहाँ पर सी थीटा है, सी, और यहाँ पर यह है डी। अगर मैं रेशो लिखना चाहूँ तो मुझे पता है A B upon B C is equals to B D upon C D is equals to A D upon B D. यहाँ से भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट निकलने वाला है। देखिए अगर आप गौर करें, अगर मैं लास्ट के दो रेशो उठा लूँ तो मुझे क्या मिलेगा, मुझे मिलेगा B D into B D, B D का square is equals to B D into B D, क्या मिलेगा, बी डी का square is equal to A C into A D, A D into C D, A D into C D.
ए डी मेरे पास ये है, सी डी मेरे पास ये है। तो जो बी डी की वैल्यू निकलती है, मैं डायरेक्ट बी डी की वैल्यू कैसे निकाल सकता हूँ, क्योंकि कुछ क्वेश्चंस ऐसे होंगे मुझे क्या गिवन होगा, ए डी और सी डी गिवन होगा, तो ए डी इंटू सी डी की मल्टीप्लाई करो, स्क्वायर रूट मार दो, आपको आपका बी डी मिल जाएगा। यह है मेरे पास second result, very very important second result. अब देखते हैं क्या क्या हम कोई और रिजल्ट बना सकते हैं। देखिए अगर हम क्या करें, अगर मैं ये वाला जो रेशो है, ये वाला और ये वाला, पहला और तीसरा रेशो कंपेयर करूं तो मैं एक थर्ड रिजल्ट बनाने की कोशिश कर सकता हूं। कैसे, देखिए थर्ड रिजल्ट, देखिए अगर मैं ए बी स्क्वायर, भाई A B into A B क्या होगा, ए बी स्क्वायर। अगर मैं इस तीसरे वाले रेशो को यहाँ पर लिखूँ तो मुझे पता है A B into A B क्या होगा, A B square is equal to A D और ए सी। देखिए A B square is equal to A C into A D, A C into A D. तो मैं डायरेक्ट ए डी की लेंथ लिख सकता हूँ, ए डी की लेंथ वो क्या होगी मेरे पास, ए बी का स्क्वायर अपॉन ए सी। बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है ये। कैसे, कभी कभी क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा जाएगा, ए डी की लेंथ पूछी जाएगी। ये क्या होती है, इस ए बी का तो whole square upon A C. A D की जो लेंथ होती है वो क्या होती है, ए बी का स्क्वायर अपॉन ए सी। अगर इस वाले क्वेश्चन में मुझसे ए डी की लेंथ पूछी जाती, अगर मुझसे क्या पूछ लेता ए डी की लेंथ, तो मुझे पता है क्या होगा, ए बी का स्क्वायर। अगर मैं यहाँ से ए डी की लेंथ निकालना चाहूँ तो ए बी का तो होल स्क्वायर, तो पंद्रह का स्क्वायर कितना होता है, दो सौ पच्चीस, पंद्रह का स्क्वायर अपॉन ये कितना है, पच्चीस। पंद्रह का स्क्वायर कितना होता है, दो सौ पच्चीस और बटे पच्चीस यानी नौ। तो ए डी की वैल्यू कितनी हो जाती है, नौ। ऐसे मैं बी डी की लेंथ भी लिख सकता हूँ। कैसे, मुझे उसके लिए क्या करना पड़ेगा, ये वाला ट्रायंगल इसके साथ क्या लेना पड़ेगा, सिमिलर लेना पड़ेगा। इसको मैं अगले पेज पे करूँगा। देखिए इसको यहीं लिख देते हैं, सिमिलरली होगा, सेम ही होगा। अगर आप ये छोटे वाला ट्रायंगल बड़े वाले ट्रायंगल के साथ सिमिलर लोगे तो आपको एक रिजल्ट और मिलेगा, वो क्या होगा, देखिए ए डी की लेंथ लिख लिए A B square upon A C, तो यहाँ से आप डी सी की लेंथ लिख सकते हो डायरेक्ट। जो सी डी की लेंथ निकलेगी वो क्या निकलेगी, सी डी के साथ में कौन है, बी सी का स्क्वायर, बी सी का होल स्क्वायर अपॉन ए सी। ये मेरे पास रिजल्ट्स हैं। एक तो मेरे पास रिजल्ट ये है, और एक मेरे पास रिजल्ट ये है। पहला रिजल्ट एक बार क्विक रिवीजन कर लेते हैं। पहला रिजल्ट क्या होगा, अगर बीडी की लेंथ निकालनी हो तो A B into B C upon A C. अगर ए डी की लेंथ निकालनी है तो उसके सामने साथ ए बी है, ए बी का स्क्वायर बटे ए सी। अगर मुझे सी डी की लेंथ निकालनी हो तो बी सी का स्क्वायर अपॉन ए सी। अगर मुझे ए डी और डी सी दे रखा हो तो इनको मल्टीप्लाई करके रूट मार दो तब भी क्या निकल जाएगा आपका बी डी। में एक पेज पे सारे के सारे रिजल्ट लिख दूंगा। देखिए अगर मुझे क्या निकालना होता है इस क्वेश्चन में, सी डी निकालना होता है, सी डी। अगर मुझे क्या निकालना पड़ जाए सी डी, तो सी डी की लेंथ क्या होगी मेरे पास, देखिए साथ में कौन है, ये है बीस, बीस का स्क्वायर अपॉन पच्चीस, बीस का स्क्वायर चार सौ बटे पच्चीस, चार सौ बटे पच्चीस कितना होता है सोलह। यानी अगर ये मेरे पास नौ सेंटीमीटर हो, अगर ये मेरे पास नाइन सेंटीमीटर आए, ये मेरे पास कितने आएगी सोलह सेंटीमीटर। हमारा एक रिजल्ट कंफर्म हो जाएगा। हमने एक बीडी की वैल्यू पढ़ी थी कि हम बीडी की वैल्यू कैसे निकाल सकते हैं, अंडर रूट मार के इसका नौ गुना सोलह का। एक ही क्वेश्चन का देखो हमने पोस्टमार्टम कर दिया, सब कुछ निकाल दिया इससे ही। सोलह नंबर एक सौ चौवालीस का स्क्वायर रूट कितना होता है बारह, और मेरा बीडी की जो लेंथ थी वो बारह ही थी। तो मैं एक पेज पे सब कुछ क्या कर देता हूँ समराइज, जिससे आप उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और अपने एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चंस को कर सकते हैं। जब मैं आपको राइट एंगल ट्रायंगल पढ़ाऊंगा तो एक बार इस चीज़ को और डिस्कस करूंगा। देखिए यहाँ पर ये ए है, ये बी है और ये सी है। ये 90 डिग्री है और ये भी मेरे पास 90 डिग्री है। तो मुझे अब क्या लिखने हैं, डायरेक्ट रिजल्ट लिखने हैं जिनका आप स्क्रीनशॉट लोगे। अगर मैं लिखूं सबसे पहले फर्स्ट रिजल्ट, पहला रिजल्ट क्या कहता है कि अगर मुझे बीडी की लेंथ निकालनी हो, अगर मुझे बीडी की लेंथ निकालनी हो, जो मेरा बीडी होगा वो क्या होगा मेरे पास, A B into B C upon A C, ये होगा मेरे पास बीडी की लेंथ। अगर मैं सेकंड रिजल्ट लिखूं, सेकंड रिजल्ट, तो सेकंड रिजल्ट में भी हम क्या निकालेंगे, बीडी ही निकालेंगे। तो बीडी की लेंथ और कैसे निकल सकती है, is equal to under the root of A D into C D. अब ए डी और सी डी का जिक्र हो चुका है, अब एक तीसरा रिजल्ट लिख देते हैं, थर्ड रिजल्ट।
ये मेरे पास किसके बारे में है, ए डी और सी डी के। अगर मैं पहले क्या लिखना चाहूँ, ए डी लिखना चाहूँ, ए डी बराबर ये क्या होगा मेरे पास, ए डी के साथ कौन है, ए बी, ए बी का whole square upon A C. और ऐसे ही मैं क्या लिख सकता हूँ, सी डी की वैल्यू लिख सकता हूँ is equal to B C का whole square upon A C. ये मेरे पास क्या है, फोर्थ रिजल्ट है। तो ये आप याद रखोगे, अगर आपको ये याद है तो आप सवाल सेकंडों में सॉल्व कर देंगे। एक बार देख लीजिए, बी डी निकालने के दो तरीके हैं, एक तो A B into B C upon A C, एक बी डी की लेंथ कैसे निकल सकती है, under the root of A D into D C. और अगर मुझे क्या निकालना हो, ए डी, अगर ए डी निकालना हो तो साथ में ए बी का स्क्वायर अपॉन ए सी, अगर सी डी निकालना हो तो बी सी का स्क्वायर अपॉन ए सी। ये मेरे पास रिजल्ट है। अब मैं अपने क्वेश्चन ट्राई करूंगा। सवाल नंबर पंद्रह, ट्रायंगल ए बी सी है मेरे पास एक, जो राइट एंगल ट्रायंगल है। देखिए अब आप सवाल सेकंडों में सॉल्व कर देंगे। और बी डी परपेंडिकुलर ए सी, इसके तो हम सारे के सारे रिजल्ट्स रट चुके हैं बिल्कुल, ए बी और सी डी। Geometry में जितनी प्रॉपर्टी आपको याद है इतने ही आप सबसे आगे रहोगे। इसने कहा कि भाई ए बी तेरे तेरे पास तीन है, ये तीन है और बी सी चार है, तो ए सी अपने आप कितना हो जाएगा पाँच। हमें निकालना है A D ratio D C, A D ratio D C. सवाल थोड़ा सा क्या पूछ लिया, घुमा के पूछ लिया, ए डी रेशो डी सी। हमें क्या पता है, यानी हमसे पूछा क्या है, अगर हम जनरली देखें हमसे पूछा है A D upon D C, A D upon D C. अगर हम ए डी की वैल्यू लिखना चाहें तो क्या होती है वो, ए बी का होल स्क्वायर, जो मेरे पास ए डी है वो है क्या, वो तो ए बी का whole square upon A C है, और जो मेरे पास सी डी है या डी सी है वो क्या है मेरे पास, बी सी का whole square upon A C है। अगर मैं इनके रेशो लिखूंगा, अगर मैं इनके रेशो लिखूंगा तो ए सी तो दोनों में कट जाएगा, ए डी रेशो क्या लिखना चाहूँ मैं, सी डी, ए सी तो कट ही जाएगा, यानी मुझे क्या लिखना पड़ेगा, A B square ratio A B square ratio B C square. अब देखिए कमाल, ए बी की वैल्यू है कितनी, तीन, तो तीन का स्क्वायर कितना होता है नौ, और चार का स्क्वायर सोलह। आंसर कितना आएगा, नौ अनुपात चार, नौ अनुपात सोलह, क्योंकि ऑप्शन नंबर क्या है मेरे पास, ए है। तो ये अगर नौ होगा ए डी तो डी सी कितना होगा, सोलह होगा।
नौ अनुपात सोलह। तो अगर कभी भी इन दोनों साइड का रेशो पूछा जाए आपसे कि A D ratio D C कभी भी पूछा जाए तो क्या होता है A B square upon B C square या A B square ratio B C square, direct कर सकते हैं आप। अगर मैं आपको कहूँ कि ये दो है ये तीन है तो रेशो बताओ तो क्या होगा चार अनुपात नौ। नेक्स्ट, ए बी सी एक राइट एंगल ट्रायंगल है बी पर, बी डी परपेंडिकुलर ए सी है सच दैट ए बी सात है बी सी चौबीस है, आपको ए डी निकालनी है। ठीक है, जो मैंने करा है आपको उससे बाहर सवाल नहीं आएगा। एक ए बी सी ट्रायंगल है और ये परपेंडिकुलर है B D, A B C, ये क्या है हमारे पास डी, ये परपेंडिकुलर है और ये राइट एंगल ट्रायंगल है। इसने कहा जो ए बी है वो सात है, बी सी चौबीस है। अगर आपको ट्रिपलेट की समझ है तो सात चौबीस से कितना है पच्चीस, जो मैंने ट्रिग्नोमेट्री में डिटेल में आपको करा रखी है। सात चौबीस के साथ हाइपोटेन्यूज क्या होता है पच्चीस। <clears throat> हमसे ए डी पूछिए, ए डी, तो मैंने ए डी की वैल्यू कैसे बताई थी, जो उसके साथ में है। ए डी की वैल्यू क्या होगी, साथ में कौन है ए बी, तो ए बी का तो होल स्क्वायर और अपॉन मेरे पास क्या है ए सी। ए बी की वैल्यू है कितनी मेरे पास सात, सात का स्क्वायर कितना होता है उनचास, और बटे ए सी मेरे पास कितनी है पच्चीस, तो उनचास बटे पच्चीस मेरे पास ऑप्शन होना चाहिए जो कि पहला ही ऑप्शन है, सॉरी चौथा ऑप्शन है उनचास बटे पच्चीस। नेक्स्ट, अगर प्रॉपर्टी आती है तो सवाल इतने आसान है, देख लीजिए। Next, triangle A B C and triangle D C B are on the same base B C. A C and B D intersect at point E and F. At E and F is a point on B C such that A B is parallel to E F, E F parallel D C. If A B बराबर बारह सेंटीमीटर, सी डी बराबर सोलह सेंटीमीटर, देन फाइंड ई एफ। पहले इसका डायग्राम बना लेते हैं, सवाल है क्या। Geometry में अगर डायग्राम बन गया तो सवाल आधा खत्म हो चुका है, मान के चलिए। हमारे पास दो ट्रायंगल हैं ए बी सी और D C B are on the same base B C. एक बी सी बेस है आपके पास, तो हमारे पास दो ट्रायंगल हैं, ये बी सी है, ये क्या है बी सी, ये बी है और ये सी है। एक ट्रायंगल कौन सा है हमारे पास, एक ट्रायंगल है हमारे पास ए बी सी, एक ए बी सी ट्रायंगल है और एक ट्रायंगल है हमारे पास D C B, D C B.
कुछ इस तरीके से है, are on the same base B C, जो बेस है वो सेम है, बी सी है। E and F, A C ये ए है, इनको नाम दे देते हैं, एक ए बी सी है, ये तो ए बी सी है और एक क्या है हमारे पास डी सी बी, ये डी सी बी है। इसने कहा है कि जो ए सी और बी डी इंटरसेक्ट करती है ई पर, ये पॉइंट ई है, ये पॉइंट क्या है, ई है। इसने कहा है कि भाई B C F is a point on B C such that A B parallel E F parallel D C. एक एफ पॉइंट है बी सी पर, कोई पॉइंट है एफ बी सी पर, ये इस तरीके से है कि जो ए बी है और जो ई एफ है और जो डी सी है आपस में क्या है, पैरेलल है। इसने कहा A B parallel E F parallel D C D C, ये मुझे क्वेश्चन में गिवन है, तो लिखने की जरूरत नहीं है। तो देखिए इंपॉर्टेंट टाइप है, इसमें एक रिजल्ट निकलेगा, आपको बस वो याद रखना है। अगर हम क्या करें, हम देखते हैं कि हमारे पास कोई ट्रायंगल सिमिलर है, तो देखिए अगर ये पैरेलल है, अगर ये पैरेलल है, हमने जब पहली क्लास करी थी इसकी सिमिलरिटी की, तो हमने कुछ इस तरीके की फिगर पढ़ी थी। अगर आप गौर करेंगे देखना एक बार, अगर मेरे पास ये ट्रायंगल है और ये मेरे पास पैरेलल है साइड्स, तो मुझे पता है कि अगर ये ए बी और सी है, ये डी और ई है और ये आपस में दोनों पैरेलल हैं, तो मुझे क्या पता था कि A D upon A B is equal to क्या था मेरे पास, ए ई, मैं आपको रिवाइज करा रहा हूँ, upon A C is equal to क्या था मेरे पास, D E upon D E upon P C. यहाँ से हमने अपनी सिमिलरिटी की शुरुआत करी थी। तो ऐसा ही मेरे पास कहाँ पर है, इस वाले क्वेश्चन में अगर आप गौर करेंगे, अगर मैं ट्रायंगल कौन से वाला ले लूँ पहले, अगर हम ट्रायंगल लें C F E, triangle C F E, तो ये सिमिलर किसके है, सी बी ए के, सी बी ए के। इनको नाम दे देते हैं इसको मान लेते हैं एक्स, इसको मान लेते हैं वाई, क्योंकि ये सवाल बहुत रिपीट होता है। मेरे पास यहाँ पर एक्स वाई जेड में हमेशा क्या निकलेगा, एक रिलेशन निकलेगा। और इस सवाल में 99% आपको एक्स वाई जेड में से दो की वैल्यू दी जाएगी, एक की वैल्यू पूछी जाएगी। मैं अपना रिजल्ट भी एक्स वाई और जेड में ही निकालने की कोशिश करूंगा। देखिए अगर हम लिखें तो C F C F upon C B is equal to Z upon X, ये पहली इक्वेशन मिल गई मुझे। अगर मैं अब ट्रायंगल कौन सा देखूं, अगर मैं ट्रायंगल देखूं अब ये वाला ए बी, एक ट्रायंगल मैंने ये वाला लिया है, ये वाला। अब ट्रायंगल लेंगे बी एफ ई वाला, बी एफ ई ये किसके सिमिलर मिलेगा मुझे ट्रायंगल, तो ये बी एफ ई किसके मिलेगा, बी सी डी के, बी सी डी के। तो यहाँ से अगर मैं लिखना चाहूँ तो ये B F upon B C, B F upon B C is equal to क्या मिल जाएगा मुझे, Z upon Y. B F upon B C क्या मिल जाएगा मुझे, Z upon Y is equal to Z upon Y. ये मेरे पास सेकंड इक्वेशन। अगर मैं दोनों को जोड़ दूं, अगर मैं दोनों को जोड़ दूं उससे देखिए क्या फ़ायदा होगा। अगर मैं पहली और दूसरी जोड़ दूं, फर्स्ट इक्वेशन और प्लस सेकंड इक्वेशन अगर जोड़ दें तो क्या होगा, C F upon B C plus B F upon B C is equal to, तो यहाँ पर जेड अपॉन एक्स है, जेड अपॉन एक्स, और यहाँ पर क्या है मेरे पास, जेड अपॉन वाई। देखिए डिनोमिनेटर सेम है तो न्यूमिनेटर जुड़ जाएगा, और ये एफ बी और सी एफ ये क्या बन जाएगा भाई, अगर ये B F plus F C जोड़ दें तो ये बी सी के तो बराबर है, तो इधर बनेगा B C upon B C, आपस में कट जाएगा, एक बन जाएगा। अगर इधर से हम जेड कॉमन ले लें, ऊपर क्या बनेगा, एक्स प्लस वाई अगर जोड़ देंगे अपॉन एक्स वाई, ये तो वन बन जाएगा। तो जेड की वैल्यू डायरेक्ट निकलेगी कैसे, X Y upon X plus Y. बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, आपको इसको याद रखना है हमेशा।
जेड की वैल्यू कैसे निकलेगी, X Y upon X plus Y. अब इस क्वेश्चन में हमें क्या गिवन है, इस क्वेश्चन में मुझे क्या गिवन है, एक तो ए बी गिवन है, यानी एक्स की वैल्यू कितनी गिवन है मुझे बारह, ये मुझे बारह गिवन है, और मुझे डी सी, डी सी की वैल्यू सोलह गिवन है, ये मुझे कितना गिवन है सोलह, और मुझे जेड की वैल्यू निकालनी है। अभी क्या सीखा, X Y upon X plus Y, तो बारह गुना सोलह, बारह गुना सोलह अपॉन बारह और सोलह कितने होते हैं अट्ठाईस। तो चार से जब कट करेंगे नीचे सात आना है, सात मेरे पास लगभग तीन ऑप्शन में है, चार से कट करेंगे चार तिया बारह, चार सत्ते अट्ठाईस, सोलह तिया अड़तालीस बटे सात क्या होगा मेरे पास आंसर, क्योंकि ऑप्शन नंबर क्या है मेरे पास ए ही है। ध्यान रखना जब भी इस तरह की सिचुएशन हो तो जो जेड की वैल्यू है ये, ये क्या होगी, X Y upon X plus Y. बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, अगर आप याद रखोगे तो पेपर में आसानी से सोल्व कर लोगे। Next, triangle A B C and triangle D C B are on the same base B C. A C and B D intersect at point E and F. E intersect at point E and F is a point on B C such that A B B C A B E F D C parallel है। ए बी पंद्रह है, सी डी बीस है, ई एफ की वैल्यू निकालनी है। तो सिंपल वही सवाल है, आपको जेड की वैल्यू कैसे निकलती है, X Y upon X plus Y. A B given है, डी सी गिवन है, कितना गिवन है, एक पंद्रह गिवन है, एक बीस गिवन है, तो जेड की वैल्यू क्या निकलेगी, पंद्रह गुना बीस और बटे पंद्रह प्लस बीस, और पंद्रह प्लस बीस कितने होते हैं पैंतीस। पाँच से कट करेंगे, पाँच या पंद्रह, पाँच सत्ते पैंतीस, बीस या साठ, तो साठ बटे सात क्या होगा मेरे पास इसका आंसर, जो कि ऑप्शन नंबर क्या है डी है। देखिए अगर आपको पता है ना फिर सवाल में कुछ नहीं है, अगर आपको ये पूरी चीज़ क्लियर है तो आप जेड निकाल सकते हैं कैसे, X Y upon X plus Y. Next, in triangle A B C, E is a point on B C and D is a point on B E, M is a point on A B such that A E is parallel to M D and M E is parallel to A C. If B D बराबर दस सेंटीमीटर, बी ई बराबर तीस सेंटीमीटर, फाइंड बी सी। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है सिमिलैरिटी का, और इस तरह के सवाल अब पूछे जाने लगे हैं, तो बहुत ध्यान से देखना आप इसको। पहले इसका डायग्राम बना लेते हैं। हमारे पास एक ट्रायंगल है A B C, A B C हमारे पास एक ट्रायंगल है, इसका नाम है ए बी सी, ए बी और सी, ये इसका नाम है। D is a point on B C, E is a point on B C, B C पर एक पॉइंट है ई, यहाँ पर कोई पॉइंट है ई, और इसने कहा है कि D is a point on B E. अब जो बी ई बना इस पर भी एक पॉइंट है D, D. M is a point on A B, A B पर एक पॉइंट क्या है, एम है मेरे पास, on A B such that A E, A E, अब इनको लाइन बनानी पड़ेगी, मेरे पास ए ई जो है ये पैरेलल है कि इसके एम डी के, इसके पैरेलल है, ठीक है। और मुझे क्या गिवन है, इसने कहा है कि जो एम ई है, जो एम ई है ये ये पैरेलल किसके है मेरे पास, ए सी के, ए सी के, ठीक है। बी ई बराबर तीस सेंटीमीटर, जो बी ई है वो कितनी है, तीस सेंटीमीटर है, यानी मेरे पास जो बी ई की लेंथ है वो कितनी है, थर्टी सेंटीमीटर, थर्टी सेंटीमीटर, ये पूरा बी ई। और जो बी डी है ये छोटे वाला, ये कितना है, दस सेंटीमीटर है। तो मुझे क्या निकालना है, बी सी की लेंथ निकालनी है। बी सी कहाँ है मेरे पास, ये पूरी लेंथ है। तो देखिए जब ये बी ही तीस है तो बी सी तो इससे बड़ी होगी, तो ये तो ये ऑप्शन खत्म हुआ, ये ऑप्शन खत्म हुआ। और जब यही मेरे पास तीस है, पूरी पूछ रखी है, तो ये दोनों तो ख़त्म ही हो गए। साठ और नब्बे अगर तुक्का मारना हो तो एकदम मार देना। अगर आप गौर करें, अगर ट्रायंगल किसकी बात करूं, एम बी डी, छोटे वाला ट्रायंगल देखते हैं, triangle M B D, M B D ये किसके सिमिलर होगा, देखिए एम बी डी, जब ये लाइन पैरेलल है, जब ये लाइन पैरेलल है, एम बी डी लेते, बी से स्टार्ट करते हैं, ट्रायंगल बी कॉमन है ना, तो triangle B D M, triangle B D जो एम है वो किसके सिमिलर है, वो सिमिलर है मेरे पास बी ई ए के, बी ट्रायंगल बी ई ए के।
तो देखिए B D upon B E is equal to मेरे पास क्या होगा, B D upon D E, B D upon B E is equal to क्या होगा, बी एम अपॉन, इंपॉर्टेंट इसमें यही है भाई, B M upon B A निकालना, इज इक्वल टू क्या होगा मेरे पास, D M upon E A, D M upon E A. मुझे निकालनी है बी सी, ये मुझे मिलेगी दूसरे वाले ट्रायंगल में। फिर इसको डायरेक्ट करना सिखाऊंगा आपको। अब हम ट्रायंगल लेंगे कौन से वाला, भाई ये वाला ट्रायंगल है जो मेरे पास बड़े वाला, भाई ये लाइन इसके पैरेलल है। अब लेंगे हम B E M, B E M जो सिमिलर होगी वो किसका होगा, triangle B C A. B E M ये लाइन इसके पैरेलल है तो B C A, B C A, अगर ये लाइन दोनों आपस में पैरेलल है तो ये वाला ट्रायंगल और ये वाला ट्रायंगल क्या होगा, सिमिलर होगा। अब इसका रेशो लिखते हैं, देखिए B E upon B C is equal to E M upon C A is equal to B M upon A B. बस इम्पोर्टेंट क्या है मेरे पास यही है, B M upon A B. अब मुझे ऊपर से B M upon A B का रेशो देखना है कितना है, तो बी डी मेरे पास कितनी है, दस है, दस बटे बी ई कितनी है मेरे पास, टोटल तीस है, is equal to B M upon B A. जो रेशो निकल के आएगा वो आएगा एक अनुपात तीन, यानी यहाँ पर जो B M upon A B है ये एक अनुपात तीन है। मुझे कौन सी निकालनी है साइड, मुझे निकालनी है बी सी, तो बी ई की वैल्यू कितनी है मेरे पास, तीस upon B C is equals to B M upon A B का रेशो है कितना, B M upon A B का रेशो है एक बटे तीन, तो तीस तिया कितने होते हैं नब्बे, तो बी सी की वैल्यू मेरे पास कितनी आ गई नाइन्टी। लेकिन पेपर में आप इसको इस तरीके से सोल्व नहीं करोगे, ये तो सॉल्यूशन दिखाने के लिए है, करने के लिए देखिए क्या करोगे आप। देखिए अगर हम बात करें ये वाली जो साइड है वो एक सेंट एक पॉइंट है, ये वाली साइड कितनी है मेरे पास तीन पॉइंट है, ये वाली साइड कितनी है दस है, ये वाली साइड तीन है, तो ये वाली साइड अगर एक होगी तो ये वाली साइड कितनी होगी पूरी तीन पॉइंट होगी।
अगर हम ट्रायंगल की बात करें, मुझे पता है ये वाला ट्रायंगल इस वाले ट्रायंगल के सिमिलर है। ये जो छोटा सा ट्रायंगल है ये वाला बी डी एम, ये बड़े वाले ट्रायंगल के सिमिलर है। अगर ये एक अनुपात, ये रेशो एक अनुपात तीन है तो ये रेशो भी क्या होगा, एक अनुपात तीन, और ये रेशो भी क्या होगा, एक अनुपात तीन। तो मुझे पता चल चुका है कि ये रेशो कितना है, एक अनुपात तीन है। अगर मैं अब ट्रायंगल की बात करूं इस वाले की, इसकी और इसकी, तो मुझे पता है अगर ये रेशो एक अनुपात तीन है, अब ये भी तो सिमिलर है, ये भी तो पैरेलल है, तो ये वाले ट्रायंगल भी सिमिलर होंगे। तो अगर ये पूरी एक होगी तो ये पूरी कितनी होगी, तीन होगी। तो एक पॉइंट की वैल्यू तीस है, तीन पॉइंट की वैल्यू नब्बे सेंटीमीटर क्या होगा इसका आंसर। तो इसी के साथ हमारा सिमिलरिटी का पार्ट टू खत्म होता है। मिलते हैं आपसे सिमिलरिटी के फाइनल पार्ट, पार्ट थ्री में। तब तक के लिए धन्यवाद।